Hello students, welcome back to my YouTube channel Vishal Jihuli. Student, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं इस यूट्यूब चैनल पे regularly Lalji prasad sir की बुक set theory का solution लाता हूं। तो अभी मैं आपके लिए लाया हूं एक्सरसाइज 2B के क्वेश्चन नंबर 5 का solution. और इससे पहले मैंने क्वेश्चन नंबर 1 टू 4 तक का पूरा solution इसी चैनल पे अपलोड किया है। साथ ही मैंने exercise 1, exercise 2A and exercise 3 का भी पूरा solution इसी यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है। और मैंने मैट्रिसेज और एलपीपी के भी बहुत सारे एक्सरसाइज के solution इसी यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है, जिस सभी का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। साथ ही मेरा एक टेलीग्राम चैनल है जिस पे आपको ये सब वीडियो का पीडीएफ नोट्स वगैरह जो भी होता है आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन 5 का solution. तो क्वेश्चन 5 हमें दिया गया है कि if A one equals to one two three five, A two equals to two three five eight, A three equals to three five six, यानी A one A two A three का वैल्यू दिया हुआ है। फिर हमारा बी का वैल्यू दिया हुआ है 4 5 6 7 एंड I का जो वैल्यू दिया हुआ है वो हमारा 1 2 3 दिया हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आई का वैल्यू है जो कि हमारा 1 2 3 दिया हुआ है। तो हमें वेरीफाई करना है कि B union intersection of I belong to I A I equal होगा हमारा intersection of I belong to I B union A I का। सबसे पहले हमें यही प्रूफ करना है। उसके बाद हमें वेरीफाई क्या करना है, B intersection union of I belong to I A I equals to union of I belong to I B intersection A I. ये दो चीज़ हमें प्रूफ करना है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट का प्रूफ देखेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे सबसे पहले L H S. L H S हम लिखेंगे तो एल एच एस हमारा दिया गया है यहाँ पे B union intersection of A I, I belongs to I जहाँ पे है। तो B union intersection of I belong to I A I बराबर क्या होगा, तो ये हम जानते हैं कि B union intersection of I belong to I A I जो होगा ये हमारा ब्रैकेट में है। तो सबसे पहले हम इसको सोल्व करेंगे। तो intersection of I belong to I A I का वैल्यू हमारा होता है A one intersection A two intersection A three. यहाँ पे ए थ्री तक ही क्यों गया है, क्योंकि हमारा जो आई का वैल्यू है वो हमारा 1 2 3 दिया हुआ है। हमारे यहाँ पे दिया गया है I equals to 1 2 3, तीन वैल्यू आई का दिया गया है, इसीलिए ए आई हमें जाना है, तो इसीलिए हम 1 से लेके 3 तक गए हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट को सोल्व करेंगे। तो ब्रैकेट को सोल्व करेंगे तो बी का वैल्यू सबसे पहले रखेंगे यूनियन। अब इस सब को हम लोग ब्रैकेट में रखेंगे, तो यहाँ पे ए वन, ए टू और ए थ्री का वैल्यू पुट करेंगे और इसका हम तीनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे। तीनों का इंटरसेक्शन निकालने का मतलब जो एलिमेंट हमारा तीनों में होगा, जो सारा भी एलिमेंट हमारा तीनों में होगा। तो हमें दिख रहा है कि यहाँ पे 3 5, यहाँ पे भी 3 5 है, यहाँ पे भी 3 5 है, दूसरा कोई भी एलिमेंट नहीं है जो तीनों में कॉमन हो। तो तीनों में कॉमन हमारा 3 5 है, तो 3 5 तीनों का इंटरसेक्शन हो जाएगा।
सबसे पहले हम ब्रैकेट को सोल्व किए हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, अब इसके साथ हम यूनियन ले लेंगे, बी यूनियन इतना। तो ये हमारा इसके साथ अगर यूनियन लेंगे तो हम सब एलिमेंट को लिख देंगे, लेकिन ध्यान रखेंगे कि कोई भी एलिमेंट रिपीट ना हो। जैसे यहाँ पे भी फाइव दिया हुआ है, यहाँ पे भी फाइव दिया हुआ है, तो हम ध्यान रखेंगे कि फाइव रिपीट ना हो जाए, क्योंकि सेट में रिपीटिशन का कोई मतलब ही नहीं बनता है। तो इसीलिए इसका जो यूनियन हो जाएगा वो हमारा three four five six seven हो जाएगा। अब उसके बाद हम आर एच एस यानी राइट हैंड साइड की तरफ सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा आर एच एस क्या दिया हुआ है, intersection of I belong to I B union A I. तो हम जानते हैं intersection of I belong to I B union A I का वैल्यू कितना होता है, तो ये होता है B union A one intersection B union A two intersection B union A three. ये क्यों हम लिखे ए थ्री तक ही क्यों छोड़ दिए, क्योंकि हमें आई का वैल्यू थ्री तक ही दिया हुआ है, वन टू थ्री ही दिया हुआ है। तो अब हम सबको अलग अलग सोल्व करेंगे। सबसे पहले बी यूनियन ए आई को सोल्व करेंगे यहाँ से यहाँ तक, फिर इसके साथ इंटरसेक्शन होगा, फिर बी यूनियन ए टू का, फिर बी यूनियन ए थ्री का। तो इस सबको सोल्व करेंगे। सबसे पहले इसको अगर सोल्व करेंगे बी यूनियन ए वन को, तो यहाँ पे ये हमारा आ जाएगा two three five six seven, two three four five six seven. ये हमारा यूनियन है, तो मतलब सब एलिमेंट लिखेंगे लेकिन किसी का रिपीटिशन नहीं होना चाहिए। फिर इंटरसेक्शन का साइन है तो यहाँ पे भी इंटरसेक्शन का साइन लगा देंगे। उसके बाद हम लिखेंगे इस दोनों का इंटरसेक्शन, इस दोनों का इंटरसेक्शन हमारा यहाँ पे आ जाएगा। फिर उसके बाद इसका इंटरसेक्शन लिखेंगे तो सॉरी यूनियन, तो ये हमारा आ जाएगा। अब उसके बाद इस तीनों का हम क्या करेंगे, इस तीनों का हम इंटरसेक्शन लेंगे, इसका, इसका और इसका, तीनों का इंटरसेक्शन लेंगे। तो इंटरसेक्शन का मतलब जो भी एलिमेंट तीनों में कॉमन होगा, तो तीनों में कॉमन हमारा ये पांच एलिमेंट है जो कि हमारा three four five six seven. तो ये हमारा आ गया three four five six seven. ये हमारा वैल्यू आया है intersection of I belong to I B union A I का, मतलब आर एच एस का वैल्यू आया है। और यहाँ पे एल एच एस का भी वैल्यू हमारा B union intersection of I belong to I A I का वैल्यू three four five six seven आया था, और इसका भी वैल्यू हमारा यहाँ पे three four five six seven आया है। इसका मतलब क्या हुआ कि एल एच एस बराबर आर एच एस हो गया। तो इसीलिए एल एच एस का वैल्यू हम यहाँ पे रख देंगे एंड आर एच एस का वैल्यू यहाँ पे रख देंगे। तो B union intersection of I belongs to I A I equals to intersection of I belong to I B union A I, ये हमारा आ गया। अब इसके बाद इसमें जो हमारा सेकेंड क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें जो हमारा सेकेंड क्वेश्चन दिया हुआ है, अब हम इसको वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि B intersection union of I belong to I A I equals to union of I belong to I B intersection A I, यही हमें वेरीफाई करना है। तो सबसे पहले हम एल एच एस साइड से चलेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से चलेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड में हमें दिया गया है B intersection union of I belong to I A I. तो बी इंटरसेक्शन, अब union of I belong to I A I क्या होता है, तो वो हमारा होता है A one union A two union A three. A three तक ही क्यों जा रहे हैं, क्योंकि हमें आई का वैल्यू थ्री तक ही दिया हुआ है, वन टू थ्री ही दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम बी का वैल्यू रखेंगे, उसके बाद यहाँ पे ए वन, फिर ए टू और ए थ्री का वैल्यू रखेंगे और तीनों का यूनियन ले लेंगे। तीनों का यूनियन लेने पर हमें आ जाएगा one one two three five six eight. तो अब उसके बाद हम इसके साथ इसका इंटरसेक्शन लेंगे। तो इंटरसेक्शन लेंगे मतलब दोनों में कॉमन एलिमेंट। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं फाइव इसमें भी है, यहाँ पे फाइव इसमें भी है, फाइव यहाँ पे दोनों में कॉमन है, यहाँ पे भी है फाइव, यहाँ पे भी है फाइव, तो हमारा फाइव कॉमन हो जाएगा। उसके बाद सिक्स यहाँ पे भी है, सिक्स यहाँ पे भी है, बाकी कोई भी एलिमेंट दोनों में कॉमन नहीं है। तो ये हमारा इसका एल एच एस का वैल्यू आ गया। उसके बाद अब हम चलेंगे आर एच एस वाले साइड पे। तो आर एच एस में हमें दिया हुआ है union of I belong to I B intersection A I. तो हम जानते हैं कि union of I belong to I B intersection A I का वैल्यू जो होता है वो हमारा होता है B intersection A one union B intersection A two B union B intersection A three. अब ए थ्री तक ही रखे हैं क्योंकि आई का वैल्यू थ्री तक वन टू थ्री ही दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम बी इंटरसेक्शन ए वन का वैल्यू रखेंगे, तो बी का वैल्यू यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद इंटरसेक्शन ए वन का वैल्यू रखेंगे। तो सबसे पहले हम इसको इस ब्रैकेट को सोल्व करेंगे, फिर यहाँ पे बी इंटरसेक्शन ए टू का वैल्यू रखेंगे, फिर इसको सोल्व करेंगे, फिर यहाँ पे बी इंटरसेक्शन ए थ्री का वैल्यू रखेंगे। तो तीनों को जब सोल्व करेंगे तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीनों को सोल्व करेंगे तो जब इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारा फाइव आ जाएगा, क्योंकि दोनों में सिर्फ फाइव ही कॉमन एलिमेंट है। फिर जब हम इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारा फाइव ही आ जाएगा, क्योंकि इसमें भी सिर्फ फाइव ही कॉमन है। लेकिन जब हम इसको सोल्व करेंगे, इंटरसेक्शन निकालेंगे तो वो हमारा फाइव कॉमा सिक्स आ जाएगा, क्योंकि फाइव और सिक्स दो एलिमेंट हैं जो कि इसमें भी है इसमें भी है, दोनों एलिमेंट दोनों सेट में है। तो ये हमारा आ जाएगा इस तीनों का यूनियन। तो हम जानते हैं कि यूनियन मतलब जो भी एलिमेंट होगा, तीनों सेट चारों सेट जो जितना भी सेट दिया हुआ है उस सब में जो भी हमारा एलिमेंट होगा वो हमारा लिख देंगे, लेकिन ध्यान में रखेंगे किसी एलिमेंट का रिपीटिशन ना हो जाए। तो ये हमारा फाइव कॉमा सिक्स ये हमारा इसका यूनियन आ गया, मतलब आर एच एस का वैल्यू आ गया। तो हम क्या देख रहे हैं ऊपर से एल एच एस का वैल्यू यहाँ पे हमें फाइव सिक्स आया था। यहाँ पे हम देखे थे कि एल एच एस का जो वैल्यू था वो हमारा फाइव सिक्स आया था, यहाँ से एल एच एस का वैल्यू। फिर हमारा जो आर एच एस का वैल्यू आ रहा है वो भी हमारा फाइव कॉमा सिक्स आ रहा है। इसका मतलब हमारा एल एच एस बराबर आर एच एस है। तो एल एच एस का वैल्यू क्या था, B intersection union of I belong to I A I था, तो वो हमारा बराबर किसके हो जाएगा, आर एच एस के, जो आर एच एस का वैल्यू था union of I belong to I B intersection A I. तो ये था इसका प्रूफ। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी फ़ायदा मिल सके। चलिए अभी के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।